नमस्कार दोस्तों, मैं अमित जांगड़ा स्वागत करता हूं आपका YouTube channel general dose by AJ पर। दोस्तों, फाइनल ईयर वाले विद्यार्थियों के एग्ज़ाम से रिलेटेड दो बड़ी अपडेट हैं। पहला, Supreme court में आज सुनवाई थी फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को लेकर के, क्योंकि पिटीशन डाल दी गई है, याचिकाएं डाल दी गई हैं यूजीसी के डिसीजन के खिलाफ, तो अभी आज इसके ऊपर सुनवाई थी। दूसरा, दिल्ली हाई कोर्ट ने यूजीसी से पूछा कि कोरोना काल में कैसे लेंगे परीक्षाएं। देखिए पहली report, I was fully prepared to argue our UGC petition today. देखिए दोस्तों, अलख आलोक श्रीवास्तव जिन्होंने फाइनल ईयर के एग्जाम्स की याचिका डाली है वो ये वकील हैं। But central government informed SC that a similar petition filed by NSUI Congress got dismissed today by another bench. To this, SC has directed to list our petition and two new petitions before that bench on Monday. तो देखिए दोस्तों, Supreme court के अंदर एनएसयूआई और कांग्रेस ने भी रिट पिटीशन डाल रखी हैं और बहुत से ऐसे विद्यार्थी हैं जिन्होंने अलग से एक पिटीशन डाल रखी है कि इसके ऊपर सुनवाई होनी चाहिए। Supreme court में यूजीसी के डिसीजन के खिलाफ याचिका लगाई गई है। तो दोस्तों, आज इन याचिकाओं को लेकर के Supreme court में सुनवाई थी, तो अभी Supreme court ने इस सुनवाई को लेकर के अगली डेट दे दी है, यानी कि सोमवार को अलग से फिर से इसके ऊपर सुनवाई की जाएगी। और फिर यूजीसी और जो अलख आलोक श्रीवास्तव हैं और जो एनएसयूआई और कांग्रेस के जो भी अध्यक्ष हैं वो अपने अपने पक्ष रखेंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो सुनवाई है, याचिका जो डाली गई है, चार से पाँच याचिका अभी डाल दी गई हैं, जैसे कि आदित्य ठाकरे ने भी एक याचिका डाल रखी है इसके खिलाफ। तो दोस्तों, ये थोड़ा सा लंबा भी चल सकता है कि जो इसके ऊपर फाइनल डिसीजन आए वो अगस्त मिड तक आने की संभावनाएं हैं। लेकिन दोस्तों, अभी जो पिटीशन डाली गई थी, आज जो सुनवाई थी, उसके लिए अगली डेट दे दी गई है, सोमवार को इसके ऊपर फिर से सुनवाई होनी है। आगे देखिए, दिल्ली हाईकोर्ट ने यूजीसी से पूछा कोरोना काल में कैसे लेंगे परीक्षा। पिटिशनर्स ने की यूजीसी के आदेश को रद्द करने की मांग। आईसीएमआर नवंबर में कोरोना का पीक सीजन आ सकता है। आर्टिकल 21 के तहत प्रदत्त जीवन के अधिकार का खुला उल्लंघन है। दिल्ली हाईकोर्ट ने कोरोना वायरस महामारी के दौर में फाइनल ईयर एग्जाम कराने को लेकर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी से जवाब मांगा है। हाईकोर्ट ने यूजीसी से पूछा कि महामारी की गंभीरता को देखते हुए आप एग्जाम कैसे लेंगे, हमें बताइए। तो दोस्तों, जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूं कि जो दिल्ली हाई कोर्ट है या फिर Supreme court है, ये जो भी डिसीज़न लेंगे ये विद्यार्थियों के पक्ष में लेंगे, क्योंकि इन्होंने सीबीएसई के एग्ज़ाम्स को भी कैंसिल करवा दिया था और अभी संभावनाएं बनी हुई हैं कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को भी दिल्ली हाई कोर्ट या फिर जो Supreme court है वो इनको कैंसिल करवा सकते हैं। लेकिन अभी इसके ऊपर डिसीज़न जो डिस्कशन हो रहा है ये थोड़ा लंबा चल सकता है और इसके ऊपर जो फाइनल डिसीजन आएगा वो अगस्त मिड तक आने की संभावनाएं बनी हुई हैं। अगर दोस्तों आगे कोई भी अपडेट आता है तो आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।